Hello everyone, how are you all. So आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सीड के बारे में, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि, अ, सीड में क्या-क्या पढ़ाई करनी है और ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर एग्ज़ाम में आप देखोगे कि वन, टू या थ्री क्वेश्चंस रहेंगे हमेशा, ठीक है। जैसे आप ए फोर देख लो, nabard देख लो, एस ओ देख लो, आर आर बी एस ओ, यहाँ आपको दो तीन क्वेश्चंस यहाँ से रहेंगे ही रहेंगे। ओके, बहुत आराम से पढ़ेंगे और हर चीज़ों को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करके चलेंगे ताकि एग्ज़ाम्स में कोई इशू ना हो हमें, है ना। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि व्हाट इज़ सीड, सीड क्या है, ठीक है। सीड होता क्या है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, सबसे पहला चीज़ जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं वो है क्या। तो ये है सीड जो है ना, एक फर्टिलाइज्ड ओव्यूल को बोलते हैं, ठीक है, कंसिस्टिंग ऑफ इंटैक्ट एम्ब्रायो, ठीक है, is a fertilized ovule, fertilized ovule को सीड बोलते हैं, ठीक है। उसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, ठीक है, सीड के क्लासिफिकेशंस के बारे में पढ़ेंगे। सीड के क्लासिफिकेशन में क्या-क्या आ जाता है, ब्रीडर सीड, न्यूक्लियर सीड, है ना, फाउंडेशन सीड, सर्टिफाइड सीड, हाँ, ये सब के बारे में पढ़ेंगे। फिर जर्मिनेशंस के बारे में पढ़ेंगे, व्हाट इज़ जर्मिनेशन, किस किस प्रकार का जर्मिनेशन होता है। फिर हम लोग देखेंगे सीड में कि जर्मिनेशन जो होता है ना, उसको टेस्ट कैसे करते हैं, कौन-कौन से मेथड्स हैं जिससे हम लोग टेस्ट करते हैं। फिर हम लोग देखेंगे वायबिलिटी टेस्टिंग, सीड वायबल है कि नहीं, सीड, अ, जर्मिनेट करेगा कि नहीं, है ना, उनके टेस्टिंग देखेंगे कि कैसे हम जानेंगे कि वो सीड जर्मिनेट करेगा कि नहीं, ये सीड जर्मिनेट करेगा कि नहीं। फिर हम लोग पढ़ेंगे सीड डॉर्मेंसी के बारे में, आइसोलेशन डिस्टेंस के बारे में, सीड ट्रीटमेंट के बारे में, और कुछ मिसलेनियस टर्म्स, टर्म्स होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, वो सब हम लोग करेंगे। जैसे डॉकेज क्या होता है, है ना, सीड, अ, स्टेट सीड कॉरपोरेशन, हाँ, ये सब के बारे में, ये सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पूरे सीड में हम लोग को यही पढ़ना है, ठीक है। हम लोग क्या देखेंगे, classification, germination, methods of testing germination, viability देखेंगे, सीड डोमेंसी देखेंगे, आइसोलेशन डिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे और सीड ट्रीटमेंट के बारे में पढ़ेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग क्या देखेंगे कि सीड क्या है, ठीक है, व्हाट इज सीड। सबसे पहले हम लोग देखेंगे, जैसा कि अभी हम लोग ने पढ़ा कि seed is a ovule, fertilized ovule, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, fertilized ovule, seed is a fertilized ovule, हाँ, कंसिस्टिंग ऑफ इंटैक्ट एम्ब्रायो, है ना।
सीड के क्लासिफिकेशन जो है ना वो पांच प्रकार से होते हैं। Breeder seed, foundation seed, certified seed, registered seed, truthful levelled seed. ये जो है ना यहाँ से क्वेश्चंस हमेशा पूछते हैं, हमेशा हर एग्जाम में, एग्रीकल्चर के स्टेट वाले एग्जाम्स हो, चाहे आपको ए एफ ओ हो, nabard हो, वहाँ से आपको यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। सबसे बेसिक क्वेश्चंस जो उठते हैं ना इन पांचों में से, वो पूछते हैं इनके कलर, कलर कॉम्बिनेशन। तो आपको याद रखना है ब्रीडर सीड जो है ना वो गोल्डन कलर का होता है, ठीक है, गोल्डन येलो बोल सकते हैं। फाउंडेशन सीड वाइट कलर का होता है। सर्टिफाइड सीड जो होते हैं ना, सर्टिफाइड सीड ब्लू कलर के होते हैं। रजिस्टर सीड, रजिस्टर सीड कौन से कलर के होते हैं? तो रजिस्टर सीड पर्पल कलर के होते हैं। और truthful level seed, truthful level seed का कोई कलर नहीं होता, ठीक है। सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न देखिए कहाँ होता है, आपको ब्रीडर सीड याद रहेगा, आपको ये सर्टिफाइड और रजिस्टर्ड सीड में ही इशू होगा। तो याद रखना सी के सबसे सामने कौन है? बी, है ना, तो सर्टिफाइड हमेशा ब्लू होगा। और आर के सामने क्या है? पी, पी क्यू आर होता है ना, P Q R S T, जैसे ए बी सी, ए बी के बाद सी है तो सर्टिफाइड सी, और P Q R, P Q R, R के सबसे सामने कौन है? पर्पल, ठीक है, तो रजिस्टर्ड सीड जो है वो पर्पल कलर का होगा। ये चीज़ हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे ही बच्चे कंफ्यूज होते हैं। कलर का नाम जब आप एग्ज़ाम पे बैठोगे ना तो वहाँ पे नाम में आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, तो वो चीज़ हमें रहना चाहिए कौन सा कलर किस आ, कौन सा सीट कौन से कलर का होता है, ठीक है। चलिए बात अगर हम लोग यहाँ पे कर लिए तो अब हम लोग देखते हैं about something about breeder seed, ठीक है। चलिए ब्रीडर सीड को सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, let me change the colour. Breeder seed में हम लोग क्या देखेंगे कि ब्रीडर सीड जो है वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सीड होता है, ठीक है, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सीड है ना, ये आप बोल सकते हो ये हंड्रेड परसेंट प्योर होता है, हंड्रेड परसेंट प्योर, ठीक है। आपको जैसा पता है गोल्डन येलो कलर का होता है। और ब्रीडर सीड को एक चीज़ और करते हैं, ब्रीडर सीड को आप न्यूक्लियर सीड भी बोलते हैं। जो जो बोल रहा हूँ ना उसको याद रखिएगा, पूरा एग्जाम स्पेसिफिक पढ़ा रहा हूँ, है ना, कुछ भी इधर उधर नहीं हो रहा है। जो एग्जाम में पूछते हैं, जो एग्जाम में पूछे गए मैं वही सब चीज़ आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सीड है, hundred percent pure, nucleus seed इसको भी बोलते हैं, ठीक है। ब्रीडर सीड से क्या क्या क्वेश्चंस बनते हैं कि कौन से कलर का है breeder seed, purest form of seeds जो है उसका क्लासिफिकेशन में प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सीड कौन सा सीड होता है आपको पूछ देगा, तो आप बताइएगा या ब्रीडर सीड जो है प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सीड है।
और फिर आपको ब्रीडर सीड का दूसरा नाम भी बोल सकता है, तो आप बता दोगे ब्रीडर सीड का दूसरा नाम क्या है, न्यूक्लियस सीड। ब्रीडर सीड को न्यूक्लियस सीड भी बोलते हैं। बहुत कॉस्टली होता है, पता ही है, प्योर चीज़ कॉस्टली होता ही है, तो प्योर है इसलिए बहुत ये कॉस्टली होता है, ठीक है। अब ये जो ब्रीडर सीड है, इसमें और चीज़ हम लोग क्या देखेंगे कि ब्रीडर सीड जो है वो हाइब्रिडाइजेशन से बनता है, हाइब्रिडाइजेशन से, ठीक है। तो हमको याद रखना है कि ब्रीडर सीड जो है वो हाइब्रिडाइजेशन से बनता है, ठीक है, ओके। तो ये चार पांच चीज़ हमको ब्रीडर सीड में याद रखना है। क्या क्या याद रखना है? It's a purest form of seed, ठीक है। ब्रीडर सीड को न्यूक्लियस सीड भी बोलते हैं, इट्स वेरी कॉस्टली और ये हाइब्रिडाइजेशन मेथड से बनता है, ओके। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं foundation seed. Foundation seed white colour का होता है, ठीक है। क्या चीज़ किस कलर का होता है? फाउंडेशन सीड वाइट कलर का। ये जो फाउंडेशन सीड है ना, ये आपको हमेशा एक सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन की ओर से प्रोड्यूस होता है। सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन क्या है सीड्स के? तो सीड्स के सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन है नेशनल सीड कॉरपोरेशन, ठीक है, Tarai development corporation, state seed corporation, ये सब जो ऑर्गेनाइजेशन है सीड से रिलेटेड, उनके थ्रू फाउंडेशन सीड बनते हैं, ओके। तो हम लोग फाउंडेशन सीड में क्या देखेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कलर कौन सा है, और इट्स जनरली प्रोड्यूस्ड, जो बनता है ये वो national seed corporation, Tarai development corporation और स्टेट सीड कॉरपोरेशन, ठीक है। फाउंडेशन सीड ब्रीडर सीड के मुकाबले रिलेटिवली लेस प्योर होता है, ठीक है, आपको याद रखना पड़ेगा। और फाउंडेशन सीड्स बनता किससे है? ब्रीडर सीड से। ब्रीडर सीड से बनता है फाउंडेशन सीड, ठीक है, ओके। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं सर्टिफाइड सीड। जैसा कि हमें बोला कि सी पी से बहुत सामने है, इसलिए सर्टिफाइड सीड का कलर जो है वो ब्लू है, है ना। Wait, let me rub all this. Hmm, चलिए, तो हम लोग क्या देखेंगे कि अब हम लोग पढ़ेंगे सर्टिफाइड सीड के बारे में। तो सर्टिफाइड सीड का कलर क्या है? सर्टिफाइड सीड का कलर हो जा रहा है ब्लू। ब्लू क्यों हो रहा है आपको बताया, कैसे इसको कॉम्बिनेशन करके आपको याद रखना है, ठीक है। और सर्टिफाइड सीड जो है ना, it's a progeny, it's a progeny of both breeder seed and foundation seed. आपको ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि सर्टिफाइड सीड, देखो फाउंडेशन सीड प्रोजेनी किसका है? ब्रीडर सीड का। और सर्टिफाइड सीड जो है वो फाउंडेशन सीड और ब्रीडर सीड दोनों का प्रोजेनी है, ठीक है, इसको याद रखना है आपको, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि फार्मर के लिए अवेलेबल कौन सा सीड होता है। जो फार्मर के पास सीड्स होते हैं ना, जैसे जो भी चीज़ जर्मिनेट, जो भी चीज़ उगाने के लिए, वो आपको सर्टिफाइड सीड होते हैं, ओके।
कोई दिक्कत नहीं? ठीक है। सर्टिफाइड सीड का दो क्लासिफिकेशन होता है, एफ वन और एफ टू, दो क्लासिफिकेशन भी होता है सर्टिफाइड सीड का, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। जैसा कि हम लोग ने बात किया था कि फाउंड, फाउंडेशन सीड जो है वो सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन जैसे state seed corporation, national seed corporation, Tarai development corporation, इन लोग बनाते हैं। वैसे सर्टिफाइड सीड एकदम अश्योर है कि वो स्टेट सीड कॉरपोरेशन की ओर से बनता है। इसमें national seed corporation, Tarai development corporation नहीं, state seed corporation certified seed बनाता है। ठीक है, ओके। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या समझ आया? इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ समझ आया सर्टिफाइड सीड का कलर है, कलर कौन सा हमें याद रखना है। फिर हम लोग देखेंगे सर्टिफाइड सीड का क्लासिफिकेशंस, सर्टिफाइड सीड्स कौन बनाता है, ठीक है, और सर्टिफाइड सीड जो है वो प्रोजेनी है फाउंडेशन और ब्रीडर सीड का। ठीक है, फिर हम लोग बात करते हैं रजिस्टर्ड सीड के बारे में। रजिस्टर्ड सीड जैसा मैंने बताया उसको याद कैसे रखना है, R P, P Q R, P Q R मतलब पर्पल जो है वो आर के बहुत सामने है, तो रजिस्टर्ड सीड का जो कलर है ए बी सी डी में अल्फ़ाबेट में रजिस्टर्ड सीड का जो कलर है वो रहेगा पर्पल। ठीक है, ये कहाँ से बनता है? It's is produce from registered seed जो है वो किससे बनता है? रजिस्टर्ड सीड, रजिस्टर्ड सीड जो है वो आपको फाउंडेशन सीड से बनता है या रजिस्टर्ड सीड इटसेल्फ से बनता है। ठीक है, it is a progeny of foundation seed और रजिस्टर्ड सीड इटसेल्फ, है ना। इसको हमको याद रखना है, registered seed is a progeny of foundation seeds और रजिस्टर्ड सीड इटसेल्फ। ठीक है, ओके, ठीक है, रजिस्टर्ड पर्पल कलर का होता है। इससे ज़्यादा हमको कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, बहुत छोटा सा तीन चीज़ हमको याद रखना है रजिस्टर्ड सीड में। पर्पल कलर का होता है और फाउंडेशन और रजिस्टर्ड सीड का प्रोजेनी होता है। अब हम लोग बात करेंगे ट्रूथफुल लेवल सीड्स के। किसके बात करेंगे? Truthful level seed. Truthful level seeds में क्या है? ट्रूथफुल लेवल सीड में हम लोगों को कोई इंस्पेक्शन कैरिड नहीं किया जाता, ठीक है, नो इंस्पेक्शन रिक्वायर्ड। ठीक है, अगर कुछ चीज़ें हमें याद रखनी है ट्रूथफुल लेवल सीड में तो सबसे बड़ी चीज़ याद रखनी है कि नो इंस्पेक्शन इज रिक्वायर्ड। हाँ, और उसके बाद याद रखना है कि it is a seed offered for a sale after testing germination percentage and physical purity. ये एक सीड है जो जर्मिनेशन परसेंटेज और फिजिकल प्यूरिटी के टेस्ट के बाद ये आपको ऑफर किया जाता है कमर्शियल सेल के लिए। ठीक है, ओके, तो हम लोगों ने सीड के क्लासिफिकेशंस को पढ़ लिया। ठीक है, अब हम लोग यहाँ देखेंगे तो हम लोग क्या देखेंगे कि we have done classification of seeds.
Okay, wait, we have done classification of seed. Seed के क्लासिफिकेशन को हम लोगों ने कर लिया। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जर्मिनेशन। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे जर्मिनेशन, है ना। जर्मिनेशन में क्या पढ़ना है, जर्मिनेशन में हम लोगों को पढ़ना है कि जर्मिनेशन कितने प्रकार के होते हैं। तो जर्मिनेशन दो होता है, ईपीजीएल, हाइपोजियल। ईपी, ईपी मतलब क्या होता है, ऊपर, ठीक है। तो जब कॉटलीडन सॉइल के ऊपर होता है ना, जैसे ये सॉइल है और कॉटलीडन है, कॉटलीडन बहुत लोगों का कॉटलीडन आप देखोगे ना ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो जब ईपीजीएल में क्या होता है, कॉटलीडन सॉइल के ऊपर होता है, तो ईपी ऊपर, तो जब कॉटलीडन सॉइल के ऊपर होता है तो उसको बोलते हैं ईपीजीएल जर्मिनेशन, और हाइपोजियल हाइपो नीचे, ठीक है। कॉटलीडियन सॉइल के नीचे रहता है ना तो उसको हाइपोजियल जर्मिनेशन बोलते हैं, है ना। अब हमको क्या याद रखना है इसमें, आपको ये तो समझ आ गया ईपीजीएल और हाइपोजियल, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि हमें याद रखना है कि ईपीजीएल जर्मिनेशन होता किस किस प्लांट में, ठीक है। तो हम लोग जो मस्टर्ड, फिर टैमरिंड, टैमरिंड मतलब हल्दी, सनफ्लावर, कैस्टर, अनियन, इन सब में ईपीजीएल होता है। इन सब में आपको जो सॉइल के ऊपर कॉटलीडन रहेगा, ठीक है। हाइपोजियल की बात करें तो हाइपोजियल आपको सीरियल्स, सीरियल्स सब सीरियल्स में मिलेगा, ग्राम, हम्म, अरहर, लेंथिल, ये दाल वाला जितना चीज़ है ना वो हाइपोजियल इसके अंदर रहेगा, सॉइल के अंदर रहेगा, हाइपोजियल जर्मिनेशन होगा दाल वाला जितना चीज़ है, ठीक है। और आपको ये जो है, आ, ईपीजीएल जो है वो आपको मिलेगा mustard, tamarind, sunflower, castor, onion, इन सब चीज़ों में, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं। जर्मिनेशन, जर्मिनेशन कितने प्रकार के होते हैं आपको पता चल गया, ठीक है। अब आप बोलोगे कि जर्मिनेशन क्या होता है, तो जर्मिनेशन तो आपको पता होगा, सीडलिंग का इमरजेंस, सीडलिंग का डेवलपमेंट। सीडलिंग है उसमें डेवलपमेंट हो रहा है, इसी को जर्मिनेशन बोलते हैं। दो तरह का होता है, ठीक है। कैसे कैसे होता है, एक ईपीजीएल एक आईपोजीएल, वो तो हम लोगों ने, हमने आपको पढ़ा ही दिया। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जर्मिनेशन परसेंटेज, एक देख लो आप, ठीक है। जर्मिनेशन परसेंटेज देख सकते हो कि जर्मिनेशन परसेंटेज क्या होता है। तो हम लोग क्या देखेंगे, हम्म, वेट, हम लोग क्या देखेंगे जर्मिनेशन परसेंटेज क्या होता है। जर्मिनेशन परसेंटेज, जर्मिनेशन परसेंटेज क्या होता है कि number of seed germinated Divided by hundred into hundred. Germination percentage का निकालने का यही फार्मूला है। जैसे कहीं आ, कहीं पे हम लोग जर्मिनेशन परसेंटेज निकालना है तो एक जगह ले लेंगे और वहाँ पे हम लोग टेस्ट कर लेंगे, देख लेंगे कि वहाँ पे नंबर ऑफ़ सीड कितना सीड जर्मिनेशन हुआ है और उसको divided by hundred into hundred करके जर्मिनेशन परसेंटेज निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्या होता है ना कि ये जर्मिनेशन परसेंटेज आपको पता रहना चाहिए कि वो किसके बेसिस पे है। सीड्स हेल्दी होना चाहिए ऑफकोर्स, अब सीड्स में जर्मिनेट नहीं करेगा, मरा हुआ है, उसको तो आप नापोगे नहीं, है ना। तो सीड हेल्दी होना चाहिए। अब हम लोग पढ़ेंगे next method of testing of germination, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि जर्मिनेशन का टेस्टिंग कैसे कैसे होता है और किस किस वे से हम लोग जर्मिनेशन के टेस्टिंग करते हैं। इसमें क्या होता है कि हम लोग बहुत सारे मेथड्स हैं जर्मिनेशन के टेस्ट करने के लिए। जैसे एक पेट्री डिश मेथड होता है, रोल टॉवल मेथड होता है, फोल्डर पेपर मेथड होता है, सैंड मेथड होता है, गनी बैग्स मेथड होता है, मैकेनिकल मेथड होता है। पेट्री डिश मेथड में क्या होता है ना, देखो पहले तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वही है कि स्मॉल सीड के लिए होता है, ठीक है। पेट्री डिश इसमें 10 से 20 सीड्स लेते हैं, ठीक है। 10 से 20 सीड हम लोग पेट्री डिश में रखते हैं और उसके बाद हम लोग पानी से सोक करते हैं। पेट्री डिश, एक पेट्री डिश समझ रहे हो ना, ऐसे करके डिश होता है, ऐसे करके, हाँ, ऐसे करके इसमें हम लोग सीड्स रख देते हैं, ठीक है, और उसमें पानी डाल देते हैं और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो जर्मिनेट कर रहा है कि नहीं। It's a method of testing. जैसे सीड वो जर्मिनेट कर गया, तुम समझ जाएंगे कि सीड जो है बढ़िया है। उसके बाद हम लोग इसको फील्ड क्रॉप पे, फील्ड में ले जाने के लिए भेज सकते हैं। तो ये एक मेथड होता है और ये पेट्री डिश मेथड कहलाता है। और ये क्या है ना कि पेट्री डिश एक ऐसे करके, वही आपको जो बताया, ऐसे करके एक गोल सा होता है कटोरी टाइप, उसमें रख के हम लोग इसको नाप लेते हैं और नाप के बता देते हैं कि भाई this is petri dish method. अब एक होता है रोल टॉवेल मेथड। हाँ, रोल टॉवेल मेथड क्या होता है, जैसे क्या हुआ, एक, एक टॉवेल ले लिया, टाल ले लिया, टाल के अंदर रख दिया आपको सीड और इसको रोल कर दिया और रोल करके 2-3 दिन छोड़ दिया और देखा कि ये जर्मिनेट हो रहा है कि नहीं। This method, ये जो मेथड है, this method is for large size seed, large size seed. देख रहे हो दोनों में डिफरेंस। पेट्री डिश मेथड क्यों यूज़ करते हैं याद रखना, स्मॉल साइज सीड्स है, छोटा सा सीड है तो पेट, पेट्री डिश में रख देंगे और बड़ा बड़ा सीड्स है तो हम लोग इसको टॉवेल में मोड़ के रख देंगे, थोड़ा सा भिगो के पानी में, फिर होता है folder paper method. Folder paper method भी क्या होता है, kind of roll towel type ही होता है। मेटल को फोल्ड पेपर को हम लोग फोल्ड कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद उसमें भी हम लोग पानी डालते हैं, और ये भी लार्ज साइज के लिए होता है, लार्ज साइज सीड के लिए होता है। फिर एक होता है सैंड मेथड। सैंड मेथड तो आपको पता है, जैसे आप सैंड है, बालू है, बालू में हम सीड को डाल दिए और थोड़ा सा पानी देते गए, जर्मिनेट हो रहा है कि नहीं वो देख लिए, वो सैंड मेथड हो गया। Gunny bags method kind of same ही है सब कुछ, उसमें गनी बैग्स में रख देंगे, ठीक है। गनी बैग्स, गनी एक बैग, एक काइंड ऑफ बैग होता है, उसमें रख देंगे और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि जर्मिनेट हो रहा है कि नहीं। फिर आता है मैकेनिकल मेथड। मैकेनिकल मेथड में क्या होता है कि एक, एक, एक आपको ऐसे करके अवन टाइप होता है, ठीक है। अवन में क्या होता है कि हम लोग सीड को रख देते हैं, सीड को रख देते हैं, बाहर से टेम्परेचर देते हैं, हाँ, ह्यूमिडिटी देते हैं जितना ज़रूरी है, और चेक करते हैं कि वो जर्मिनेट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ये हो जाता है आपको मेथड ऑफ सीड जर्मिनेशन, है ना। अच्छा, एक और चीज़ हम लोग देखेंगे सीड प्योरिटी के बारे में, ठीक है। सीड प्योरिटी, सीड कितना प्योर है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि सीड प्योरिटी देखने के लिए हम लोग प्योरिटी परसेंटेज निकालते हैं। प्योरिटी परसेंटेज, अगर बोलेगा कि कोई सीड में प्योरिटी परसेंटेज निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, जितना सैंपल मान लो हमको कोई दिया इतना सारा सीड, तो इतना सारा सीड लेके यहाँ पे रखेंगे और देखेंगे प्योर सीड का कितना वेट है, इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। जैसे मान लो मेरे पास सौ सीड दिया, उसमें से प्योर सीड पचास है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे प्योरिटी परसेंटेज निकालने के लिए कि पचास जितना प्योर है पूरा सैंपल, जितना सैंपल हमको मिला इंटू हंड्रेड कर देंगे, काटेंगे तो पता चलेगा पचास परसेंट सीड हमारा प्योर है। तो सीड प्योरिटी ऐसे ही निकालते हैं, ठीक है। और एक टर्म आता है D O C K A G, dockage. ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए हम आपको बता रहे हैं, I B P S A four में आया है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखोगे तो मिल जाएगा I B P S A four में। उसमें क्या है ना, डॉकेज क्या बोलते हैं, डॉकेज का मतलब क्या होता है, एक टर्म है, it's a impurity percentage of seed. Seed का इम्प्योरिटी परसेंटेज अगर निकाल रहे हैं ना, इट्स कॉल्ड डॉकेज, उसको हम लोग डॉकेज बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको जो जो मैं बता रहा हूँ वो आपको सब याद रखना है, वो डायरेक्ट एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। इट्स नॉट दैट कि पूछे गए हैं तो अब नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। यही सब क्वेश्चन ही बनते हैं तो पूछे तो जाएंगे, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या देखा, सीड प्योरिटी कैसे निकालते हैं और उसके बाद डॉकेज जो है उसका मतलब क्या होता है। अब हम लोग देखते हैं वायबिलिटी मेथड, ठीक है। Viability method of the seed. Viability होता क्या है एक्चुअली, वायबिलिटी क्या होता है, वायबिलिटी क्या होता है कि जैसे सीड जो है ना उसके कैपेसिटी को बोलते हैं, कैपेसिटी to germinate seed. Seed के जर्मिनेट, जर्मिनेशन के कैपेसिटी को हम लोग वायबिलिटी बोलते हैं, ठीक है। वायबिलिटी मेथड जो है उसमें हम लोग तरह तरह से सीड के जर्मिनेशन कैपेसिटी को नापते हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस मेथड से, पोटेशियम परमैंगनेट मेथड से, इंडोकामाइन मेथड से, टेट्राजोलियम क्लोराइड टेस्ट के मेथड से, एम्ब्रायो कल्चर मेथड से, ठीक है। ये सब तरह तरह के वायबिलिटी मेथड है जिससे हम लोग आ, ये देख पाते हैं कि सीड वायबल है कि नहीं। अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस मेथड, ये क्या है भाई, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस का क्या है कि हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, ठीक है, सीड है, सीड से इलेक्ट्रिसिटी पास की है, ठीक है, और अगर कंडक्टेंस जो है वो सीड में इलेक्ट्रिसिटी पास बहुत अच्छे से हो जा रहा है, ठीक है, तो हम लोग ये क्या करेंगे कि प्योरिटी, इम्प्योरिटी है उसमें, हम लोग ये आ, वो करेंगे क्योंकि इम्प्योरिटी है, क्योंकि सीड में जो इलेक्ट्रिसिटी पास हो जा रहा है वो because of dead tissue, tissue dead है इसीलिए इम्प्योरिटी पास हो जा रहा है। तो अगर सीड्स जो है वो सीधे हम लोग पहले पानी में डालें, पानी में डालने के बाद उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास किए, और अगर कंडक्टेंस, जो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टेंस है वो बहुत अच्छा हो रहा है, मतलब यहाँ मान लो पाँच है और इधर भी पाँच ही निकल रहा है, तो हम समझेंगे कि ये सीड जो है ना इम्प्योर है, ठीक है। क्या होता क्या है कि सीड में पानी चला गया और इसमें ये इम्प्योरिटी के कारण जो टिश्यू है वो डेड हो गया, तो इलेक्ट्रिसिटी जो है ना वो पास होने लगता है इधर से इधर। तो हम लोग क्या करेंगे, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस मेथड में क्या करते हैं, एक सीड लेते हैं और उसमें से उसको भिगो के उसमें पानी डाल के सोक करके इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, और अगर इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से पास हो रहा है तो वो इम्प्योर है, और अच्छे से पास नहीं हो रहा है तो वो प्योर है। ऐसा हम लोग टेस्ट करते हैं। तो ये है electric, electrical conductance method of seed के वायबल को देखने का तरीका। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, potassium permanganate method. Potassium permanganate method क्या है, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट मेथड में क्या होता है कि सीड को हम लोग पोटेशियम परमैंगनेट डाल देते हैं, ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट डाल देते हैं सीड में, और क्या होता है कि अगर डेड सीड है ना तो डिस्कलरेशन बढ़ जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, डेड सीड में डिस्कलरेशन ज़्यादा हो जाता है, आ, जो सीड आपको लाइव है, जो ज़िंदा है उसके मुकाबले, ठीक है। और उससे हम लोग मान लेते हैं कि it's a viable seed और नॉट, ठीक है।
तो हम लोग क्या देखेंगे कि अगर सीड में, अगर एक सीड है उसमें K M N O four potassium permanganate डाल दिया और अगर डिस्कलरेशन बढ़ गया, डिस्कलर हो जा रहा है, ये जो पूरा पेट्री डिश है वो डिस्कलर हो जा रहा है, हाँ डिस्कलर हो जा रहा है, तो हम लोग जानेंगे कि सीड डेड है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इंडोकार्माइन मेथड। इंडोकार्माइन मेथड क्या होता है? इंडोकार्माइन मेथड में क्या होता है कि सीड जो है वो एनिलीन डाइज में हम लोग सोक करते हैं। कौन से डाइज में? एनिलीन डाइज, ठीक है। कुछ घंटों के लिए छोड़ देते हैं और उसके बाद ऑब्जर्व क्या करते हैं कि डेड सीड जो है ना, डेड सीड में स्टेन आ जाता है, ठीक है, दाग आ जाता है, स्टेन मतलब धब्बा, हाँ, और वही लाइव सीड में वो धब्बा नहीं आता है, ठीक है। तो हम लोग इंडोकार्माइन मेथड में ऐसे करके चेक करते हैं कि एनिलीन डाइज डालते हैं और डेड सीड अगर रहता है, एनिलीन डाइज से क्या होता है कि डेड सीड जो है उसमें आपको स्टेन आ जाता है, स्टेन मतलब दाग होता है, और लाइव सीड है जो उसमें स्टेन नहीं आता है, ठीक है। Next tetrazolium chloride cell. Tetrazolium chloride से थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको एक बायो, इसको बायोकेमिकल टेस्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बायोकेमिकल टेस्ट, ठीक है। Tetrazolium chloride test is also known as biochemical test, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि सीड को जो है ना हम लोग टेट्राजोलियम क्लोराइड में सोक करते हैं। मान लो ये एक सीड है, इसको टेट्राजोलियम क्लोराइड में, टेट्राजोलियम क्लोराइड है, इसमें डाल दिए, सोक किए, ठीक है। उसमें क्या होता है कि लाइव अगर सेल है ना, लिविंग सेल है, तो रेड कलर का हो जाएगा, है ना, और डेड सेल जो होगा वो ओरिजिनल कलर का ही रहेगा। डेड रहेगा तो वो ओरिजिनल जो कलर का था वही कलर का होगा, ठीक है। टेट्राजोलियम क्लोराइड से, टेट्राजोलियम क्लोराइड टेस्ट को हम लोग बायोकेमिकल टेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। उसमें क्या होगा कि अगर आप टेट्राजोलियम क्लोराइड में अगर आप सीड को डालोगे तो अगर वो रेड कलर का हो जाता है तो आप समझो कि वो लिविंग है, जिंदा है, और डेड रहेगा तो जो कलर का है वही कलर का रह जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, ये पांचों हो गया आपको, ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट टेस्ट हो गया, इंडोकार्माइन सब हो गया। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग चेक करेंगे आइसोलेशन डिस्टेंस। आइसोलेशन डिस्टेंस यहाँ से हर साल, आजकल हर साल एक क्वेश्चन आ रहा है। ये 10-15 जो भी है ना, 10-15 क्रॉप्स, उनका आइसोलेशन डिस्टेंस आपको याद रखना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ ही रहा है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है। और एक और चीज़ है टेस्ट वेट।
देख लेना है और सीड इंडेक्स देख लेना है, ठीक है। ये चीज़ से हमेशा हम देख रहे हैं कि क्वेश्चंस पूछते ही जा रहे हैं, तो ये चीज़ हमको, हम लोगों को पढ़ के जाना है। आइसोलेशन डिस्टेंस क्या होता है? आइसोलेशन डिस्टेंस सिंपल, सिंपल सा चीज़ है कि किसी चीज़ को आइसोलेट करना। जैसे हेल्दी सीड्स है ना, हेल्दी सीड्स या हेल्दी क्रॉप्स हैं, उसको हम लोग अनहेल्दी क्रॉप से कितने डिस्टेंस में आइसोलेट करेंगे, हेल्दी क्रॉप्स और अनहेल्दी क्रॉप्स में कितने डिस्टेंस में आइसोलेट करेंगे, वो एक आइसोलेशन डिस्टेंस है, ताकि एक दूसरे को ये कॉन्टेमिनेट नहीं कर पाए, अनहेल्दी जो है वो कॉन्टेमिनेशन नहीं कर पाए, वो ख़राब ना कर पाए अच्छे सीड्स को। ओके, तो हम लोग क्या देखेंगे कि सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स को देख लो। सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स में हम लोग देखेंगे राइस, वीट और ग्राउंड नट का जो आइसोलेशन डिस्टेंस है वो है तीन मीटर का, ठीक है। और सर्टिफ ये क्या है, फाउंडेशन सीड्स के बारे में हम लोग बात करें। दो सीड्स के अलग अलग डिस्टेंसेस दिए हुए हैं, फाउंडेशन सीड और सर्टिफाइड सीड। अगर सीड फाउंडेशन है तो उसका आइसोलेशन डिस्टेंस होगा तीन मीटर, सर्टिफाइड है तो आपको आइसोलेशन डिस्टेंस होगा उसका भी तीन मीटर। मूंग, काउपी, टोमेटो का फिफ्टी मीटर, फिफ्टी मीटर। और यहाँ से ये सेल्फ पॉलिनेशन, सेल्फ पॉलिनेशन में आपको ना डिस्टेंस जो है वो फाउंडेशन सीड और सर्टिफाइड सीड का सेम रह रहा है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। उसका तीन है सर्टिफाइड सीड का, तो फाउंडेशन सीड का भी तीन है। प्रॉब्लम क्रॉस पॉलिनेशन से आ जाता है। क्रॉस पॉलिनेशन क्रॉप्स जैसे कि आपको मेज़ मस्टर्ड में आप क्या देखोगे, फाउंडेशन सीड का चार सौ है तो सर्टिफाइड सीड का सीधे आधा हो जा रहा है दो सौ। पर्ल मिलेट का हज़ार है तो सर्टिफाइड सीड एकदम पच्चीस हो जा रहा है। आपको सनफ्लावर का हज़ार है तो सर्टिफाइड सीड्स का पाँच सौ हो जा रहा है। कैस्टर का तीन सौ है तो सर्टिफाइड सीड का पचास हो जा रहा है। सन हेम्प का दो सौ है तो सर्टिफाइड सीड का सौ हो जा रहा है। लूसर्न का चार सौ है तो सर्टिफाइड सीड का सौ हो जा रहा है। अनियन का थाउजेंड है, सर्टिफाइड सीड का फोर हंड्रेड हो जा रहा है। अनियन का बहुत बार पूछा है, कॉटन का बहुत बार पूछा है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना। चिली ओकरा दो साल से पूछ रहा है, चिली ओकरा, ठीक है, दोनों पूछ रहे हैं, दो चार सौ दो सौ। ब्रिंजल दो सौ सौ, ठीक है। कॉटन का पूछा है पचास तीस। सोरगम दो सौ सौ, याद रखना, पहला हम फाउंडेशन का बोल रहे हैं, दूसरा सर्टिफाइड का बोल रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको एकदम मेमोराइज कर जाना है, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहीं से क्वेश्चंस आता है, यही सब क्वेश्चंस का मेन प्लेसेस है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे टेस्ट वेट क्या होता है, सीड इंडेक्स क्या होता है। एक बार इस इसे भी पूछ दिया था। सीड इंडेक्स अगर हम सौ सीड सौ सीड को नाप रहे हैं ना, आपको सौ सीड का वेट नाप रहे हैं ना, तो उसको क्या बोलते हैं, सीड इंडेक्स, ठीक है। और टेस्ट वेट थाउजेंड सीड को बोलते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम क्या होता है ना, जब एग्जाम में आप जाओगे ना तो आप दिमाग ख़राब हो जाएगा कि थाउजेंड था सीड इंडेक्स कि टेस्ट वेट थाउजेंड था, मतलब थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाता है। तो याद रखना कॉपी में इंडेक्स बना हुआ रहता था, ठीक है। तो कॉपी में इंडेक्स जो रहता है वो सौ से ज़्यादा नहीं रहता है, तो हमें याद रखना है उसी उसी हिसाब से रिलेट करके कि सीड इंडेक्स सौ तक ही रहता है और टेस्ट वेट जो है वो थाउजेंड तक रहता है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग क्या बात करेंगे, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे सीड के डॉर्मेंसी के बारे में, ठीक है, dormancy of seeds. Okay, dormancy होता क्या है? सिंपल है, जर्मिनेशन नहीं हो रहा है seed, seed not able to germinate, not able to germinate, हाँ, not able to germinate is called dormancy of seed, ठीक है। सीड जर्मिनेट नहीं कर पा रहा है, सीड के जर्मिनेट नहीं करने के बहुत सारे कारण होते हैं। आप सीड को बहुत अंदर सॉइल में डाल दोगे तो वो जर्मिनेट नहीं करेगा, बहुत ऊपर रहेगा तो जर्मिनेट नहीं करेगा। एक डेफिनेट डेप्थ होता है जहाँ पे आपको सीड को डालना रहता है, वहाँ से वो जर्मिनेट करने लगता है। तो हम लोग पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ डोमेंसी। डोमेंसी कितने प्रकार के होते हैं? प्राइमरी, सेकेंडरी, स्पेशल टाइप, ठीक है। यहाँ आप तो तीन प्रकार के जब आ, आपको डोमेंसी दिख रहा है। प्राइमरी डोमिने डोमेंसी क्या होता है कि सीड जो है वो कैपेबल ऑफ जर्मिनेशन होता है after just after ripening even by providing favourable condition, ठीक है। राइप आपको सीड जो है वो राइप कर गया, फेवरेबल कंडीशन दे दो, वो जर्मिनेट कर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सिंपल सपाटा, कोई कोई इधर उधर की चीज़ नहीं। एग्जाम्पल पोटैटो ले लो, पोटैटो में आप सिंपल सा जब जब वो सीड है वो राइप कर गया, जर्मिनेट कर दो, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे सेकेंडरी फॉर्म। सेकेंडरी फॉर्म क्या है? सेकेंडरी फॉर्म ये होता है कि सीड जर्मिने जर्मिनेट तो कर जाएगा फेवरेबल कंडीशन पर, जैसे आप अनफेवरेबल कंडीशन दोगे ना उसको, ठीक है, वो जर्मिनेशन का जर्मिनेशन के लिए इनकैपेबल हो जाएगा, ठीक है। जैसे सीड राइप किया, फेवरेबल कंडीशन दिया, इट्स वेल गुड, पर जहाँ अनफेवरेबल कंडीशन हुआ वो जर्मिनेट नहीं करेगा, कांट कांट जर्मिनेट, ठीक है। तो सेकेंडरी सीड में ये होता है। सेकेंडरी सीड के आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप समझ सकते हैं। फेवरेबल और अनफेवरेबल कंडीशन सबसे बेस्ट वे है आपको समझने का। अब होता है स्पेशल टाइप, ठीक है। स्पेशल टाइप ऑफ जर्मिनेशन में क्या होता है, स्पेशल टाइप ऑफ डॉर्मेंसी में क्या होता है कि सीड तो जर्मिनेट होता है पर ग्रोथ जो होता है ना स्प्राउट का वो रिस्ट्रिक्टेड होता है because of poor development of root. इसमें क्या होता है, सीड जर्मिनेट, ठीक है, सीड जो है वो जर्मिनेट होता है पर रूट्स के पुअर डेवलपमेंट के कारण स्प्राउट नहीं बन पाता। ऊपर जो फूलता है ना ऐसे ऐसे, हाँ, वो स्प्राउट बोलते हैं, वो स्प्राउट्स नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता भाई? All because of roots and coleoptiles. Root, root and coleoptiles के कारण वो अच्छे से जर्मिनेट नहीं हो पाता। अब क्या होता है कि सीड्स जो होता है, सीड्स में तो डॉर्मेंसी है, सीड्स के डॉर्मेंसी को अब हम लोग को ब्रेक करना पड़ेगा। तो सीड्स के डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के बहुत तरीके हैं। यहाँ से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सीड्स के जर्मिनेट करने के, सीड्स के ब्रेक करने के बहुत तरीके हैं। पहला सबसे इंपॉर्टेंट स्केरिफिकेशन, दूसरा स्ट्रेटिफिकेशन। कंफ्यूजिंग टर्म्स है, ठीक है। ये क्वेश्चन आते हैं और यहाँ से हम लोग को कन्फ्यूजन भी होता है। स्केयर, स्केयर मतलब पता है क्या होता है? दाग। दाग कब लगता है? जब उसमें चोट लगता है। तो अगर हम किसी चीज़ को रगड़ के, मार के, तोड़ के, ठीक है, अगर हम उसको जर्मिनेट के लायक बना रहे हैं तो उसको बोलते हैं, उस वे को ऑफ मेथड्स को बोलते हैं स्केरिफिकेशन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोला, आपको याद, याद दिलाने के चलते, मतलब जो याद रहे इसलिए मैं बोल रहा हूँ। स्कैर मतलब होता है दाग, दाग मतलब चोट, स्केयर पहुँचाना, कहीं नुकसान पहुँचाना, ठीक है, दाग पहुँचाना। तो इसमें क्या होता है ना कि ये स्केरिफिकेशन कैसे बोलते हैं, काइंड ऑफ जर्मिनेशन जिसमें हार्ड कोट हो, कोट हार्ड हो गया, टूट ही नहीं रहा है, हाँ, तो अब क्या करेंगे, इसको तोड़ेंगे। अगर तोड़ देंगे तो जर्मिनेट करने लगेगा, पर हार्ड होने के कारण वो टूटता ही नहीं है। इस काइंड ऑफ जर्मिनेशन को हम लोग बोलते हैं स्केरी, डॉर्मेंसी को बोलते हैं स्केरिफिकेशन, ठीक है। स्केरिफिकेशन में हम लोग क्या क्या करते हैं पता है आपको? कभी कभी चिलिंग करते हैं, बहुत ठंडा कर देंगे, उससे क्रैक, क्रैक हो जाएगा। कभी कभी प्री ड्राइंग करेंगे, जैसे जर्मिनेट करने के पहले हम लोग उसको ड्राई करते हैं, नहीं तो उसको वॉश करेंगे। वॉश करेंगे ना तो उन लोग सब रगड़ा के क्या होता है, रगड़ा रगड़ा के जो भी थोड़ा मोड़ा टूटना रहता है वो टूट जाता है। फिर नहीं तो प्री वॉशिंग करते हैं, प्री सोकिंग करते हैं, पानी में डाल देते हैं, पानी में फूल जाता है, वो थोड़ा गीला गीला होने के बाद थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है और जर्मिनेट कर जाता है। नहीं तो रबिंग एंड पंक्चिंग, सीड है मान लो तो उसको उसमें छेद कर दिए, छेद किए, थोड़ा हवा हुआ गया और सीड जर्मिनेट कर गया, ठीक है। नहीं तो प्रेशर सीड में डालें, हाँ, मतलब वो मैकेनिकल मेथड जो जो अपना सकते हैं ना, प्रेशर डालो, चिलिंग करो, ठंडा करो, गर्म करो, वैसे वाले चीज़ को हम लोग स्केरिफिकेशन बोलते हैं। यहीं पे स्ट्रेटिफिकेशन जो है, स्ट्रेटिफिकेशन हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग लो टेम्परेचर और मॉइस्चर देते हैं, ठीक है। टेम्परेचर और मॉइस्चर से अगर हम लोग किसी डॉर्मेंसी को जर्मिनेशन की ओर मोड़ पा रहे हैं, जैसे मान लो एक सीड है और सीड को हम लोग लो टेम्परेचर और मॉइस्चर दे के अगर हम लोग उसको जर्मिनेट कर पा रहे हैं, है ना, तो उस वे को बोलेंगे स्ट्रेटिफिकेशन। और अगर वही चीज़ हम लोग क्या कर रहे हैं कि अगर हम लोग मैकेनिकल मेथड करके उसको जर्मिनेट कर रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक, स्कैरिफिकेशन। स्कैरिफिकेशन, स्ट्रेटिफिकेशन, दोनों का डिफरेंस, कोई दिक्कत?
नहीं, स्केयर मतलब दाग, मैकेनिकल मेथड लगा के करेंगे और स्ट्रेटिफिकेशन लो मॉइस्चर और लो टेम्परेचर। ये याद रखना, ये दोनों का डिफरेंसेस में बहुत इशू होता है। फिर हम लोग थर्ड मेथड है एक्सपोजर टू लाइट। लाइट में रख देंगे, लाइट में रखने के बाद कुछ दिन के बाद वो खुद फेवरेबल कंडीशन में आ जाएगा और जर्मिनेट हो जाएगा। उसके बाद और एक इंपॉर्टेंट आता है केमिकल ट्रीटमेंट। अब हम लोग जर्मिनेशन के लिए ना क्या करते हैं कि केमिकल ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। जैसे K N O three, K N O three हम लोग डालते हैं, पोटेशियम नाइट्रेट ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। उस ये किस में करते हैं, ये आपको जनरली राइस और टोमेटो में होगा। राइस और टोमेटो में हम लोग के एन ओ थ्री डाल के उसको जर्मिनेशन, उस डॉर्मेंसी को ब्रेक करते हैं। फिर gibberellic acid, gibberellic acid treatment करते हैं। ये आपको लगभग वीट में करते हैं, वीट और ओट में, ठीक है। राइस में के एन ओ थ्री करते हैं, जिबल, जिबरलिक एसिड ट्रीटमेंट वीट और ओट में करते हैं। फिर एक होता है थायोयूरिया ट्रीटमेंट, ये पोटैटो में करते हैं, पोटैटो ट्यूबर्स में, ठीक है। ये हम लोग को याद रखना है तीनों चीज़। Chemical treatment is very important, chemical treatment भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है, K N O three treatment, gibberellic acid treatment और थायोयूरिया ट्रीटमेंट। तो ये था हमारा method to break dormancy. Okay, next देखते हैं why do we need seed treatment. हम लोग को सीड ट्रीटमेंट चाहिए क्यों, हम लोग सीड ट्रीटमेंट करते क्यों हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि सीड ट्रीटमेंट क्यों करते हैं। तो सीड ट्रीटमेंट करने का हमारे पास तीन चार रीज़न है। डिजीजेस कंट्रोल करते हैं, जर्मिनेशन बढ़िया होता है, ठीक है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करने में काम मदद करता है और डोमेंसी को ब्रेक करने के लिए हम लोग सीड ट्रीटमेंट करते हैं। ये बस नॉर्मल सा चीज़ था, यहाँ से आपको क्वेश्चंस आएगा नहीं, पर हमें यहाँ पर पता रहना चाहिए कि सीड ट्रीटमेंट कर क्यों रहे हैं, कर क्यों रहे हैं, डिजीजेस कंट्रोल के लिए, जर्मिनेशन बेटर करने के लिए, नाइट्रोजन फिक्सेशन को बढ़ाने के लिए और डोमेंसी को ब्रेक करने के लिए। अब हम लोग क्या देखेंगे, सम इंपॉर्टेंट टर्म्स देखेंगे। ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आठ नौ जो टर्म्स है ना, यहाँ से आपको हमेशा क्वेश्चन, एक क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा हर जगह, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे कि एनएससी क्या होता है। एनएससी होता है नेशनल सीड कॉरपोरेशन, ठीक है। नेशनल सीड कॉरपोरेशन 1963 में बना है, ठीक है। एनएससी का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि कब बना है, ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। अब क्या है, एसएसएफसी क्या है, एसएसएफसी ये है state seed farm corporation, state seed farm corporation, ये 1969 में बना है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। अब है the seed act, seed act कब बना, 1966, ये क्वेश्चन आया है, बहुत बार आया है। सीड रूल 1968, देखिए बहुत कंफ्यूजिंग टर्म्स है, आपको याद रखना पड़ेगा। नेशनल सीड प्रोग्राम 1975 में आया है, नेशनल सीड प्रोजेक्ट 1988 में आया है। टेस्ट वेट सीड इंडेक्स, देखिए हम हम लोग पढ़े ना, इंडेक्स इसमें होता है, कॉपी में होता है, कॉपी में सीड इंडेक्स नाम आया तो 100, सौ सीड्स के वेट्स को हम लोग सीड इंडेक्स में नापते हैं और टेस्ट वेट में क्या करते हैं, सौ नहीं हज़ार होता है इसमें, ठीक है। ये बहुत कंफ्यूजिंग है, बहुत लोगों से गलती होता है टेस्ट वेट और सीड इंडेक्स में। फिर आपको ये चीज़ याद करने में बहुत दिक्कत होता है, आपको नेशनल सीड प्रोजेक्ट, ठीक है, सबसे रिसेंट बना है नेशनल सीड प्रोजेक्ट 1988 में, नेशनल सीड प्रोग्राम 1975 में, सीड रूल 1968 में, सीड एक्ट 1966 में, स्टेट सीड फार्म कॉरपोरेशन 1969 में और नेशनल सीड कॉरपोरेशन सबसे इम्पोर्टेंट ये है। फिर आपको the seed act सबसे इंपॉर्टेंट, नेशनल सीड कॉरपोरेशन कब बना 1963 में और the seed act 1966 में। तो ये था सीड का सारा इंपॉर्टेंट चीज़, जो जो चीज़ एग्ज़ाम में आ सकता है। दो से तीन क्वेश्चंस बहुत हद तक एक्सपेक्टेड है। आपका अभी यूपी में एग्ज़ाम होते होने जा रहा है, यूपी ए जी टी ए, ये भी इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है। I B P S A F O के जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, nabard की जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने लगभग बहुत विस्तार से हर चीज़ पढ़ा दिया है इसमें, सीड में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें था पढ़ा दिया है आपको। तो आप इसको बहुत अच्छे से कंप्लीट करना और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताना कि कुछ कमी रही या पढ़ाने का ढंग आपको कैसा लगा, जो भी है मैं वेट करूँगा कमेंट सेक्शन में। चलिए, thank you.